दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं ऐसे आप लोगों को 11 चीजें बताऊँगा जिसके कारण से आपकी जो laptop है वो खराब हो सकती है और ये सारी चीजें आप लोग को ध्यान में रखनी है। अगर आप लोग ने एक नया laptop बाई किया, उतना नहीं जानते हो laptop के बारे में, या फिर laptop आपकी है और आप हैंडलिंग के बारे में नहीं जानते हो, तो ये वाली वीडियो देखो, आपके लिए पूरा जो है ट्रांसपेरेंट हो जाएगा कि क्या क्या चीजें आपको करनी है, क्या नहीं करनी है। तो चलिए किक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Tech Updates। करने अच्छा लगता है तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और एक चीज है कि नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना और वीडियो को लाइक करना ताकि एंगेजमेंट बढ़े और दूसरों तक जो है ये वीडियो और पहुंचे। तो यहाँ पे चलो यार आज बात करेंगे ऐसी कुछ चीजें हैं जो आप शायद से नहीं जानते हो, laptop यूज तो कर रहे हो बट प्रॉपरली यूज नहीं कर रहे हो, जिसकी मदद से जो है ना आप खुद का ही नुकसान कर रहे हो और आपकी laptop की लाइफ शेल जो है वो घटा रहे हो। नंबर वन चीज जो है यहाँ पे जब भी आप लोग laptop को मूव करते हो वो चीज आप लोग बहुत ही ज्यादा ध्यान से करना है। यहाँ पे मूव करने की बात आती है तो मूव करने में बहुत ज्यादा चीजें यहाँ पे इसके अंदर आ जाती है। जैसे कि अगर आप लोग laptop को मूव करना चाहते हो, आप laptop को डायरेक्टली ऐसे पकड़ के एक हाथ से आप इसको जो है किसी को दे रहे हो, ऐसा नहीं करना है आप लोग को। आपको दोनों हाथों से जो है इस laptop को पकड़ना है और उसके बाद जो है किसी को देना है तो दे सकते हो। कोई कोई बंदा ऐसे डिस्प्ले में हाथ रख के laptop को उठा देता है, तो ऐसा नहीं करना है। ऐसा अगर करते हो तो आपकी laptop की स्क्रीन डैमेज हो सकती है, जिससे जो है आपका laptop बिल्कुल ही टूट सकता है डिस्प्ले, और एक बार डिस्प्ले टूट गया तो डिस्प्ले जो है उतना जल्दी ठीक नहीं होता है, तो ये चीज ध्यान रखना। उसके बाद जो है यहाँ पे जब भी आप लोग laptop को ओपन करते हो लीड को, तो लीड ओपन करते वक्त हमेशा याद रखिए कि बीच से उसको उठाए, कभी भी साइड एंगल से नहीं उठाना है। अगर आप लोग साइड एंगल से उठाते हो तो यहाँ पे आपका जो है laptop टूट सकता है, आपकी हिंज जो है खराब हो सकती है या फिर डिस्प्ले में चोट लग सकता है, तो ये चीजें हैं। साथ ही साथ जो है अगर आपका laptop ज्यादा एक्सटेंड नहीं होता है हिंज, जैसे कि 180 डिग्री का सपोर्ट होता है कुछ laptop के अंदर और कुछ laptop के अंदर नहीं होता है, ज़्यादातर laptop के अंदर नहीं होता है, तो आप क्या करते हो उसको जो है ज़्यादा प्रेशर देते हो और होता क्या है हिंज टूट जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, जितना जाता है उतना ही उसको ले जाओ यार, ज़्यादा प्रेशर मत दो, प्रेशर दोगे तो वो टूटेगा ही टूटेगा, बाद में कहोगे कि ये laptop का ब्रांड खराब है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको हैंडल कैसे करते हो। दूसरी चीज़ यहाँ पे हैंडलिंग के ऊपर बात हो रही है तो देखो यार यहाँ पे जब भी आप लोग laptop खरीदते हो मेक श्योर करो कि एक प्रॉपर laptop बैग खरीदो। laptop बैग खरीदने से फायदा क्या होगा, उसके अंदर कुशनिंग होती है जहां पे आप लोग laptop को अच्छी तरीके से प्लेस कर सकते हो। जब भी आप लोग बाहर ट्रैवल वगैरह करते हो तब जो है वो उतना ज़्यादा मूवमेंट नहीं होता और कहीं पे अगर बैग गिर भी जाता है तो वो खराब नहीं होता। कुछ लोगों को मैंने देखा है कि यहाँ पे वो डायरेक्टली नॉर्मल बैग के अंदर किताबों के साथ रख देता है, बट वो अगर छूट गया या फिर आपकी स्ट्रैप जो है टूट गई बैग की तो वो गिरेगा तो आपकी laptop जो है डैमेज हो सकती है। और एक बार टूट गया तो वो वारंटी के अंदर भी नहीं आता, आपको उसको रिपेयर करवाना होगा, आपका पैसा नुकसान हो सकता है। तीसरी चीज, बहुत लोगों को मैंने देखा है कि यहाँ पे वो जब काम करते हैं साइड में कॉफ़ी लेके बैठ जाते हैं, उसके बाद गर्मी का मौसम है तो यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक्स लेके बैठ जाते हैं, ठंडी पानी का बोतल, और बोतल का कैप अच्छी तरीके से नहीं लगाते। एक्सीडेंटली अगर वो गिर जाता है ना laptop के अंदर, स्पिल्स वगैरह गिरती है तो ठीक है, बट पूरा पानी अगर गिर जाता है तो शॉर्ट सर्किट के कारण आपका मदरबोर्ड फ्राई हो सकता है और बहुत कुछ नुकसान हो सकता है और वारंटी के अंदर भी नहीं आएगा अगर लिक्विड से डैमेज होता है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। तीसरी चीज़ बहुत लोग इग्नोर करते हो, शायद से मुझे पता नहीं, मैंने खुद इग्नोर किया था इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। मैंने जब पहले laptop खरीदा था उसको मैं कॉलेज ले जाता था, हाँ मैं बैकपैक यूज़ करता था, अच्छी तरीके से ले जाता था, बट जब आप लोग लीड को क्लोज करते हो ना तो उसके अंदर जो एक क्लॉथ होता है ना वो हमेशा दिया करो, क्योंकि कभी कभार हम लोग जब जर्नी करते हैं ना तब थोड़ा भी मूवमेंट जब होता है तो डिस्प्ले में जो है एक दाग लग जाता है, तो वो दाग अच्छी तरीके से नहीं जाता है। एक जो क्लॉथ आती है जो आपकी कीबोर्ड को कवर करता है उसको हमेशा कैरी किया करें। जब भी आप लोग laptop को बंद करोगे उसको रखने के बाद जो है बंद करो, ताकि आपकी laptop को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और एक चीज़ आप लोग कर सकते हो, अगर आप लोग को आउटर कवरिंग को अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट करना है तो हमेशा एक laptop स्लीव खरीद लो, स्लीव के अंदर डालो और उसके बाद बैकपैक के अंदर डालो, तो उससे जो एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन आ जाती है, तो यहाँ पे कोई भी स्क्रैचेस वगैरह नहीं आएगा। मान लो बैकपैक के अंदर कुछ एक की फंसा हुआ है और आपने घुसा दिया तो एक स्क्रैच लग सकता है, उससे बचने के लिए जो है एक आप लोग laptop स्लीव का इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद का पॉइंट जो है यहाँ पे देखो यार, laptop को क्लीन करना है आप लोग को। क्लीन करने का मतलब है, देखो हमेशा नहीं कह रहा हूं कि हमेशा आप लोग को क्लीन करना ही है, आप लोग आउटर जगह पे तो ब्रश के साथ क्लीन कर सकते हो, चालीस रुपया रहता है यार पेंट का ब्रश, वो लो और साफ करो laptop को। laptop को मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे एटलीस्ट तीन मंथ में एक बार जो है laptop को खोल के आप अच्छी तरीके से साफ करो और उसके बाद फिर से इंसर्ट करो। उससे क्या होगा, यहाँ पे डस्ट जो होती है, डस्ट के कारण हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होता है तो वो घट जाएगी, तो इससे आपकी laptop की लाइफ शेल जो है ज़्यादा होगी। तो हमेशा क्लीन किया करो यार। और एक चीज़ मैं यहाँ पे वार्निंग देना चाहूँगा कि जब भी आप लोग क्लीन करते हो लिक्विड चीज़ों से क्लीन ना किया करें। यहाँ पे आप लोग वैक्यूम क्लीनर का यूज़ कर सकते हो, या फिर आप जो है सस्ता टिकाऊ जो चालीस रुपए का पेंट ब्रश आता है ना बड़े साइज का, वो लो और उससे अच्छी तरीके से आप लोग क्लीन कर सकते हो। जिस जगह पे हाथ वगैरह नहीं जाता वहां पे ब्रश से अच्छी तरीके से आप लोग क्लीन करना, उससे जो है सारी डस्ट बाहर निकल जाएगी और आपकी laptop जो है राहत की सांस लेगा। तो ये करना। डिस्प्ले जब भी आप लोग यूज करते हो यहाँ पे कोलिन वगैरह यूज नहीं करना है आप लोग को, वो करोगे तो ये खराब होता है। एक आप लोग को एडिशनल जो है laptop क्लीनर मिल जाता है, वो अगर नहीं करना है आप लोग को, नॉर्मल जो है पानी आप थोड़ा लगा के उस पर डिस्प्ले के अंदर पोंछ सकते हो और उसके बाद जो है माइक्रोफाइबर क्लॉथ से अच्छी तरीके से उसको पोंछ लेना। तो हमेशा जो है यहाँ पे माइक्रोफाइबर क्लॉथ का इस्तेमाल करें। यहाँ पे हार्ड क्वालिटी की कोई भी आप लोगों को क्लॉथ यूज नहीं करने है, उसको अगर आप लोग पोंछोगे ना तो वहां पे स्क्रैचेस लग सकती है आपके डिस्प्ले के अंदर। तो ये सारी चीजें ध्यान रखना फॉर क्लीनिंग। उसके बाद दोस्तों ओवर हीटिंग इश्यूज की बात करते हैं। तो ओवर हीटिंग कैसे होता है, laptop लैब के ऊपर रख के यूज करना है, ये किसने कहा है यार? वो एक फीचर है जो आप लोग यूज कर सकते हो, बट वैसा नहीं करना है। उससे क्या होता है, इसकी एयर वेंट्स जो नीचे के साइड होती है वो ब्लॉक हो जाता है। ब्लॉक होते वक्त जो है वहां पे एयर फ्लो अच्छी तरीके से नहीं होता है और laptop हीट होता है और day by day day by day वो खराब होता है। यहाँ पे कुछ जगह है जहाँ पे ये laptop को आपको यूज नहीं करना है, जैसे कि टेबल टॉप के ऊपर कोई भी स्पेसिंग नहीं होता, वहां पे अगर आप प्लेस करते हो तो हवा जो है अंदर नहीं जा पाती है, तो उससे जो है ये खराब हो सकता है। दूसरी चीज, काउच पे लेके बैठ गए, बेड पे लेके बैठ गए, ये सारी चीज़ें अवॉइड करना है। मेक श्योर करना जब भी हो सके तो laptop को एक कूलिंग पैड के ऊपर यूज़ करो। हाँ, आप कॉलेज में यूज़ करो कुछ टाइम के लिए तो ठीक है यार, टेबल के ऊपर रख के आपने यूज़ किया, बट मेजोरिटी ऑफ टाइम जब घर पे रहते हो तो एक कूलिंग पैड का इस्तेमाल करो। कूलिंग पैड एक हाइट मेंटेन करता है, तो जिसकी मदद से जो एयर फ्लो आसानी से होता है। कूलिंग पैड या फिर कूलिंग स्टैंड या फिर आप laptop स्टैंड भी यूज कर सकते हो, बट मेक श्योर करना कि नीचे के वेंट्स जो है ब्लॉक ना हो। तो इससे जो है फायदा क्या होगा, हीट जनरेशन कम होगा और laptop की लॉन्गेविटी ज्यादा बन जाएगी। उसके बाद आती है केबल मैनेजमेंट। केबल मैनेजमेंट देखो यार, बहुत लोगों को मैंने देखा है यहाँ पे laptop के साथ जो है मोबाइल फ़ोन का चार्जर वगैरह लगा के रख देते हैं और सोते वक्त भी laptop का चार्जर जो है वैसे नीचे गिरा रहता है और लूज़ हो जाता है कभी कभार, हम लोग देखते नहीं और उसको चार्जिंग में लगा देते हैं। तो केबल हमेशा आप लोग अच्छी तरीके से मेंटेन करके रखना। यहाँ पे दिक्कत क्या आ सकती है, फर्स्ट चीज़ जो है आपकी ब्रिक जो है ना laptop की जो चार्जिंग ब्रिक आती है वहां पर भी अगर कनेक्शन लूज होता है तो laptop ब्रिक खराब हो सकता है। दूसरी चीज़, अगर आपकी laptop का जो कनेक्शन पिन है वहां पे अगर लूज होता है तो शॉर्ट सर्किट के कारण आपका मदरबोर्ड भी फ्राई हो सकता है, बार बार अप डाउन होगा, आपको समझ नहीं आएगा। तो इस तरीके से जो है ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो हमेशा जो है केबल मैनेजमेंट किया करो ताकि आप जो है एक सेफ साइड में रहोगे और शॉर्ट सर्किट से आपको जो है कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद जो है चार्जिंग करना, हमेशा 24 घंटा आप चार्जिंग में ही यूज कर रहे हो, ये चीज़ गलत है यार। जब भी आप लोग गेम्स वगैरह खेलते हो, हैवी रेंडरिंग टास्क वगैरह करते हो, जब आपको जो है हैवी हाई परफॉर्मेंस पावर की जरूरत होती है, तब आप लोग जो है चार्जर को लगा के फुल हाई परफॉर्मेंस में उसको यूज कर सकते हो laptop पर। बट हमेशा क्यों करना है यार, जब भी आपकी laptop बाहर आप लोग नॉर्मल टास्क में यूज़ कर रहे हो, हमेशा मेक श्योर करना कि वो 100% चार्ज हो गया और उसके बाद आप उसको यूज़ कर रहे हो और उसको पूरा जो है कंप्लीटली ड्रेन कर मत देना। थोड़ा आप देख पा रहे हो यहाँ पे 20% पे आपने बैटरी अलार्म सेट करके रखा और उसके बाद आप फिर से चार्ज लगा सकते हो। बट जब गेम्स वगैरह खेलते हो तो हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि चार्जिंग प्लग को लगा कर ही गेम्स खेलना उससे जो है आपको ऑप्टिमल परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग को हाई एफपीएस चाहिए, कोई भी लैग स्टटर वगैरह कुछ भी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो गेम प्ले में हमेशा रिकमेंडेड है कि चार्जिंग स्टेट पे गेम खेला करो, बट नॉर्मल टास्क में मेक श्योर करो कि यहाँ पे अगर आपको नीड नहीं है चार्जिंग की तो आप लोग जो है यहाँ पे चार्ज ना करें, नॉर्मल बैटरी यूसेज में उसको यूज करें। उसके बाद फाइनल मैं यहाँ पे एक पॉइंट बताना चाहूंगा। देखो जब भी आप लोग एक कॉलेज स्टूडेंट हो, शायद से आप laptop को ले जाते हो बाहर, और बाहर जाके एक चीज आप लोग करते हो कि लोगों से जो है पेन ड्राइव में चीजें फिर आप उनसे लेते हो और डायरेक्टली डाल देते हो, कॉपी कर लेते हो। इससे होगा क्या मालूम है, यहाँ पर आपको एक दिक्कत आ सकती है कि आपका जो फाइल है पूरा ट्रोजन इन्फेक्ट हो सकता है। इससे क्या होगा, यहाँ पे सारे फाइल्स इन्फेक्ट हो जाएंगे और यहाँ पे एक एक फोल्डर बन जाएगा और पूरा फाइल एक के बाद एक इन्फेक्ट होते जाता है। तो मेक श्योर करना हमेशा जो है आपके एंटीवायरस को अपडेटेड रखे, और जब भी आप लोग फाइल्स को कॉपी करें तो एक बार स्कैन कर लेना यार, कुछ भी अगर आपका वहाँ पे वायरस वगैरह होता है तो वो कॉपी मत करना। कॉलेज लाइफ में ये प्रॉब्लम मैंने भी फेस किया, शायद से अगर आप भी स्टूडेंट हो, आप कॉलेज जाते हो तो ये प्रॉब्लम आपको भी फेस करना होगा। मैं पहले उतना नहीं जानता था तब मेरे साथ ऐसा हुआ, बट अगर आप लोग अभी जो ये वीडियो देख रहे हो तो समझदार बन चुके हो यार, एंटीवायरस को अपडेट किया करो और किसी का भी पेन ड्राइव फट से घुसेड़ मत देना, तो इससे जो है आपको ही नुकसान हो सकता है। इससे बचने के लिए एक और एक ट्रिक मैं बता देता हूँ लास्ट, जैसे कि देखो यहाँ पे हमेशा जो है सी ड्राइव का पार्टीशन अलग से रखो, डी ई अलग से रखा करो। इससे क्या होगा, कुछ भी फाइल्स को अगर दिक्कत होता है, आपके सिस्टम में वायरस वगैरह घुस जाती है, तो डायरेक्टली सी ड्राइव को आप फॉर्मेट भी कर सकते हो, बट आपकी फाइल जो है डी ई ड्राइव में सेफ रहेगी। तो इस तरीके से बच सकते हो आप लोग। तो हमेशा पार्टीशन ज़रूर करना। अगर आप वन टी बी की एस एस डी यूज़ कर रहे हो आपके laptop के अंदर, तो मेक श्योर करना कि आप पार्टीशन आपके अकॉर्डिंगली आप बना ले, एक डी ई या फिर डी ड्राइव एक बना ले जिसके अंदर फाइल्स रखे और सी ड्राइव सिर्फ इंस्टॉलेशन के लिए आपको रखना है। तो ये चीज़ ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। I hope जितने भी टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आप लोगों को बताई, ये सारी चीज़ें अप्लाई करना, इससे जो है बहुत ज़्यादा मदद होगा आपको, जो है कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। जब आप लोग laptop वगैरह यूज़ करते हो तो यहाँ पे laptop खराब होने की चांसेस बहुत हद तक जो है डिक्रीज हो जाती है और मेंटेनेंस आप लोग बहुत अच्छी तरीके से laptop की कर पाओगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। नए हो चैनल पे ऐसा कंटेंट आपको चाहिए तो सब्सक्राइब करो यार चैनल को। मिलते किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe, bye.